आज सावित्री ब्रत है। विवायत महलाओं के बीच अत्यदिक प्रचलित जेश्ट कृष्ण अमावस्या के दिन आने वाले सावित्री ब्रत की कथा बहुत ही रोमांचक है। भद्र देश के एक राजा थे जिनका नाम अश्वपती था। भद्र देश के राजा अश्वपती की कोई संतान ना थी। उन्होंने संतान की प्रापती के लिए मंत्रो चारण के साथ प्रति दिन एक लाख आहुतियां दी। 18 वरसों तक ये करम जारी रहा। इसके बाद सावित्री देवी की किरपा से जन्म लेने के कारण से कन्या का नाम सावित्री रखा गया। कन्या बढ़ी होकर बेहद रूप बान हुई। योग वर्ना मिलने की वज़े से सावित्री के पता दुखी थे। उन्होंने कन्या को स्वयमवर तलासने के लिए भेज दिया। सा सावित्री ने पती के रूप में उनका वरण किया। रिसी राज नारत को जब एवात पता चली तो वो राजा आश्ववती के पास पहुँचे और कहा कि हे राजन ये आप क्या कर रहे हैं। सत्यवान गुडवान हैं, धर्मात्मा हैं और बलवान भी है पर उसकी आयू बहु कुमार को अपने वर के रूप में चुना हैं, वह अलपायू है। तो मैं किसी और को अपना जीवन साथी बनाना चाहिए। इस पर सावित्री ने कहा कि पिताजी आर कन्याएं अपने पती का एक वारी वरण करती हैं। राजा एक वारी आग्या देता है और पंडित एक वा ही किया जाता है। सावित्री हट करने लगी और बोली मैं सत्यवान से ही विवा करूंगी। राजा अश्पती ने सावित्री का विवा सत्यवान से कर दिया। सावित्री अपने ससुराल पहुंसते ही सास ससुर की सेवा करने लगी। समय बीतता चला गया। नारद मुनी ने कतित निश्चित थी पर पित्रों का पूजन भी किया। हर दिन की तरह सत्यवान उस दिन भी लकड़ी काटने जंगल चले गए और साथ में सावित्री भी गई। जंगल में पहुँचकर सत्यवान लकड़ी काटने के लिए एक पेड़ पे चड़ गए। तबी उनके सिर में अचानक तेज दर्द होने लगा। दर्द से व्याकुल सत्यवान पेड़ से नीचे गर गया। सावित्री अपना भवे से समझ गई। सत्यवान के सर को गोध में रखकर सावित्री सत्यवान का सर सहलाने लगी। तबी वहाँ यमराज आते देखें। यमराज अपने साथ सत्यवान को भी ले जाने लगे। सावित्री भी उनके पीछे पीछे चल पड़ी। यमराज ने सावित्री को समझाने की बहुत कोशिस की कि ये विदी का विदान है। लेकिन सावित्री नहीं मानी। सावित्री की निस्टा और पती परायनता को देख कर यमराज ने सावित्री से कहा कि हे देवी तुम धन्य हो तुम मुझसे कोई वी वर्दान मांगो सावित्री ने कहा कि मेरे सास ससुर वनवासी और अंदे हैं उन्हें आप दिव्य जोती परदान करें यमराज ने कहा ऐसा ही होगा अब जाओ लोट जाओ लेकिन सावित्री अपने पती सत्यवान के पीछे पीछे चलती रही यमराज ने कहा देवी तुम बापस जाओ सावित्री ने कहा भगवन, मुझे अपने पती देव के पीछे पीछे चलने में कोई परिशानी नहीं है पती की पीछे चलना मेरा कर्तब है ये सुनके उन्होंने फिर से उसे एक और वर मांगने के लिए कहा सावित्री बोली हमारे ससुर का राज जचिन गिया है उसे पुनाय बापस दिला दे यमराज ने सावित्री को ये वर्दान भी दे दिया और कहा अब तुम लोट जाओ लेकिन सावित्री फिर भी पीछे पीछे चलती रही यमराज ने सावित्री को तीसरा वर्दान भी मांग ये सुनके यम्राज को सत्तवान के प्राण छोड़ने पड़े यम्राज अंतरध्यान हो गए और सावित्री उसी बट बरक्ष के पास आ गई जहां उसके पती का मरत चरीर पड़ा था सत्तवान जीवन्त हो गया और दौनों खुशी-खुशी अपने राज्जी की ओर चल वट सावित्री ब्रत करने और इस कता को सुनने से उपवासक के वहवायक जीवन या जीवन साथी की आयू पर किसी प्रकार का कोई संकट आया भी हो तो वो टल जाता है